तो जैसा कि यार थोड़ा समय कम मिला इसलिए थोड़ा असमर्थ रहा मैं और इन चीज़ों को बताने में, क्योंकि मैंने ये स्टार्टिंग अगर शुरू से कर देते ना आज बहुत अच्छी तैयारी करा देता। चलो नेक्स्ट एग्जाम से कुछ अच्छा करेंगे। और ये इंग्लिश की PDF
थोड़ा लेट हुआ लेकिन देर आए दुरुस्त आए। अब चलो स्टार्ट करते हैं एमसीक्यू सिनोनिम से। पहला एमसीक्यू आपके सामने आ रहा है। पढ़ाने का तरीका थोड़ा इंग्लिश को भी हिंदी में पढ़ाते हैं। स्कॉर्न, यहाँ पर आपको स्कॉर्न, स्कॉर्न मीन्स होता है घिन आना, मतलब घिन मतलब अरे यार क्या यार इंसान है ऐसे। तो इसका सिनोनिम प्रशंसा, प्रेज तो हो नहीं सकता है, प्रशंसा है। पूर्व आग्रह भी नहीं हो सकता है क्योंकि, और डिस्पाइज तिरस्कार, ये वाला क्योंकि कंसाइज संक्षिप्त भी नहीं हो सकता, तिरस्कार है, घिनाना मतलब तिरस्कार करना। नेक्स्ट, वाह क्या शब्द है, कॉमफ्लेज छलावरण, मतलब आपने क्या किया, अपने आप को छिपा रखा है। तो डिसग्यूज भेष बदलना, कवर अपने आप को कवर करना, डेमोन्स्ट्रेट मतलब प्रदर्शित करना, फैब्रिक कपड़ा। देखो भैया ये सिनोनिम ढूंढ रहे हो तो कपड़ा हो नहीं सकता, प्रदर्शित करना थोड़ा डाउट लगेगा, कवर थोड़ा डाउट लगेगा, लेकिन डिस्क्यूज मीन्स भेष बदलना, ये that is right answer. Next, yarn उदास होना, तो यहाँ से स्टार्ट करते हैं हम। डेस्पाइज तिरस्कार, उदास मतलब नो। क्रैब लालसा, उदास होना का मतलब लालसा हो सकता है क्योंकि कन्फ्रंट सामना तो हो नहीं सकता, डिनाई इनकार करना नहीं हो सकता। That is good, that is right answer, crab लालसा। पेंसिव चिंताग्रस्त, प्रिसाइज सटीक नहीं हो सकता है, कंटेम्पलेटिव चिंतनशील, दैट इज राइट आंसर, चिंतनशील। Unhappy no, reluctant no. Next है बैक्वेट, वसीयत में देना। वसीयत में नहीं होते जिसके बहुत पुराने बाबा हो गए वो अपनी वसीयत में नाती को या बेटा को देते हैं। तो डिस्क्लोज प्रकट करना, वसीयत में देना, डिस्क्लोज प्रकट करना, डांटना, घेरना, गिव मतलब देना, तो that is right answer give. Next is contentious झगड़ालू, नॉइजी नो, हाँ ये हो गया क्वेरलसम। डिफरेंस, डिफरेंस सम्मान, इनडिफरेंस आप लोगों को लगेगा कि यही रख दें, लेकिन इनडिफरेंस मीन्स होता है उदासीनता। सिंपैथी सहानुभूति, respect that is respect, that is right answer option number C, because of respect means सम्मान होता है। विरोधाभास, पैराडाइज स्वर्ग, पैराडॉक्स मीन्स आपको ये लगेगा बट ये नहीं है, क्वेश्चन ये भी नहीं है। पजल, विरोधाभास पजल क्या होती है वो भी विरोधाभास, that is right answer option number C.
नेक्स्ट कॉम्प्लिकेटेड, बहुत ही सिंपल वर्ड है, उलझा हुआ, तो फ्रेगमेंटेड खंडित, डिफिकल्ट उलझा हुआ मीन्स कठिन, that is right answer option number B. Simple सरल, मिक्स्ड मिश्रित। देखो इसमें जैसे मैं ये आप क्वेश्चन देखते हो तो उसका आंसर आपको अपने मन में दे देना है, मैंने मुझे तो बताना ही है। अब नेक्स्ट सिलेबस में आ जाते हैं एंटोनिम्स। एंटोनिम्स को मैंने हिंदी में नहीं लिखा है, आप समझ जाओगे, क्योंकि अप्रूव, अप्रूव, अप्रूव मतलब कभी कोई चीज़ अप्रूव हो गई, एप्लीकेशन आपने दिया अप्रूव हो गया, तो अप्रूव का डिस्ट्रॉय कभी नहीं हो सकता। अप्रूव का कैंसिल, छुट्टी आपने डाली अप्रूव हो गई और, और किसी ने छुट्टी डाली कैंसिल हो गई, तो that is right answer option number B. Generate हो नहीं सकता, none of the no. I is बेचना और इसका उल्टा खरीदना, तो that is answer number A. The antonyms of neglect, मतलब जैसे हम आप किसी को बोल रहे हैं सामने से और वो हमें निगलेक्ट कर रहा है, वो सुन नहीं रहा है, तो इसका अटेंशन ही हो सकता है, क्योंकि उसकी अटेंशन चाहिए, just opposite ignore. Antonyms of clever मतलब चतुर, तो भाई एंग्री नहीं है, नोटी भी नहीं है, कनिंग भी नहीं है, स्टूपिड, क्लेवर का stupid. The antonym of clean, साफ सुथरा, तो इस इसका अपोजिट क्या होगा? नीट तो हो नहीं सकता, टाइडी नहीं हो सकता, वॉश नहीं हो सकता, dirty is the right answer option number D. The antonyms of finish मतलब समाप्त करना, तो फिनिश का उल्टा। अब भैया इतना सरल तो यार कौन पढ़ाएगा, बहुत सरल। The antonyms of admit मतलब आपने स्वीकार किया है, तो इसको बिल्कुल रिजेक्ट कर देना, मतलब मना कर देना है। कॉन्फेस नहीं, deny, good, accept. The antonyms of common मतलब कॉमन मीन्स होता है कि सब में मिला हुआ, सबके गुण मिले हुए, तो, तो इसका आंसर होगा ऑर्डिनरी, सॉरी रेयर। हाँ, कॉमन मीन्स उसका answer just opposite rare, ordinary हो नहीं सकता, नेचुरल हो नहीं सकता। The antonyms of duplicate मतलब डुप्लीकेट का तो आप समझ ही लोगे, उल्टा अगर हम इसका बोल देना, कॉपी नहीं है, original, clone, clone copy same word है, इसलिए इसका original. The antonyms of bright, bright means bright future बोलते हैं ना, अच्छा है, तो इसमें ब्राइट क्या है, लाइट, बहुत ज़्यादा सफ़ेद टाइप, तो लाइटनिंग नहीं होगी, ब्राइट का डार्क, शाइनिंग, ग्लिटरिंग, ये तो सेम वर्ड हो गए। Change the narration, I said to him good bye, तो ये जो सेंटेंस है गुड बाय एक अलग शब्द है, तो इसमें हम डायरेक्ट इसको यूज करेंगे। I told him good bye, no हो ही नहीं सकता, I ask नहीं हो सकता, आई वंडर्ड भी नहीं हो सकता, आई बैड, क्योंकि जब हम गुड बाय ये वगैरह यूज़ करते हैं इसमें एक स्पेशल वर्ड यूज करते हैं, तो option number D is the right answer, bade him good bye. क्योंकि इसमें क्यों, इसमें क्या हम कर रहे हैं, किसी को जब वो जा रहा है ना तो उसको हम गुड बाय बोल रहे हैं, तो बेड का प्रयोग करते हैं। Next, Raju said yes I made a mistake, उसने एक्सेप्ट किया है, उसने मिस्टेक की है, तो राज, राज ने उस स्वीकार की है कि मैंने मिस्टेक की है, तो बताया नहीं है, तो Raj admitted that he had made a mistake, ठीक है, that is the right answer. He asked me what he wanted, तो इसमें देखें उसने पूछा है, तो हम इसको एक अलग तरीके से, अ, डील करेंगे। हम इसको बताएंगे आपको कि किस तरीके से ऐसे सेंटेंस को पहचान सकते हैं। यहाँ पे देखो ही सेड टू मी, सारे तीनों में दिया ही सेड टू मी, ठीक है। तो व्हाट डू आई वांट, तो ये है हमारा व्हाट ही वांटेड। तो ही को जैसे हम चेंज करेंगे तो ये तो तीनों वर्ड एक से रहेंगे। He asked me what he wanted, देखो ये नरेशन का तो मुझे चैप्टर पढ़ाना था तभी समझ में आएगा, बट हमने एक कुछ महा PDF बनानी थी तो सारे टॉपिक कवर किए हैं। व्हाट ही वांटेड, तो एक्चुअली हमें नरेशन का आपको चैप्टर पढ़ाना था, समय कम होने की वजह से हम आपको चैप्टर नहीं पढ़ा सके, इसलिए इसमें डायरेक्ट बता रहे हैं। नहीं समझ में आएगा भैया, जिन्होंने नहीं पढ़ा है, जिन्होंने पढ़ा है उनको समझ में आ जाएगा। He asked me what he wanted, तो यहाँ पे देखें ही आस्क्ड मी, तो यहाँ सभी चेंज होगा, ही सेड टू मी, और मी को हम उस तरफ लाएंगे, ही से चेंज करेंगे तो ही मी का आई हो जाएगा। तो इसमें यू आया, इसमें यू आया, इन दोनों में देख लीजिए। तो जैसे ही हमने इसको चेंज किया तो what do I want, what I want, तो यहाँ पे हमें ऑप्शन नंबर ए सही लग रहा है, दैट इज राइट। जब लेटेस्ट यूज होता है तो हमें हरदम क्या करना होता है कि उसको सजेस्टेड में ही आता है, ही सजेस्ट किया उसने, तो सजेस्टेड में सब यहाँ तक जितने भी हैं सब सेम है, ठीक है। अब इसको they should play the game, they should play the game, they would play the game, they could play the game, और ही और मी, लेटस को हम लेटस प्ले द गेम, मतलब उसने सजेस्ट किया है तो हम सब लोग खेल रहे हैं ना, वे तो खेलेंगे नहीं, तो option number D is the right answer. He said to me open the window, उसने मुझसे बोला है कि आप खिड़की ओपन कर दो, तो उसने पता क्या है, मुझे ऑर्डर दिया है, तो टोल्ड भी नहीं हो सकता, सेड भी नहीं हो सकता, नन ऑफ दीज भी नहीं हो सकता। She ordered me to open the window is the right answer. Ramu said I saw a lion in the forest, तो यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है रामू ने कहा है कि मैंने एक लायन देखा, जंगल में लायन देखा था ना, तो ये पास्ट टेंस का ये सेंटेंस है। तो रामू सेड दैट, अब इसको हम परफेक्ट में चेंज करते हैं आगे ले जाके, तो रामू ही हैड सीन और थर्ड फॉर्म लगाते हैं, a lion in the forest. Ramu saw a lion नहीं हो सकता, रामू सेड ही नो नहीं हो सकता, तो option number A is the right answer.
Satish said to me I am very happy. देखो सत, उसने कहा सतीश से कि मैं बहुत खुश हूँ, तो सतीश ने टोल्ड कहा है, Satish told he is very happy. No, जब प्रेजेंट टेंस में है ये तो इसको हम चेंज करते हैं। सतीश टोल्ड मी, ये गलत है, Satish told me that he was very happy there, here को भी हम चेंज करते हैं देयर में। तो ये Satish was very happy, no, none of these, option number B is the right answer. अब हम स्टार्ट करते हैं एक्टिव एंड पैसिव से। We will start active and passive. I was writing an essay, तो ये है पास्ट कंटिन्यूअस टेंस, और इसको, इसका अर्थ देखिए, मैं लिख रहा था क्या ऐसे, तो एन ऐसे यहाँ से हम उठाएँगे एन ऐसे और इसको चेंज कर देंगे वाज बीइंग। जब भी पास्ट कंटिन्यूअस का टेंस हो तो उसमें वाज वर आए तो उसमें बीइंग लगा देते हैं और वर्ब की थर्ड फॉर्म होती है। I an essay was being written by me, और, और सब्जेक्ट को आई को मी में चेंज कर देते हैं, तो that is right answer first. ये भी was the servant bringing tea, ये भी पास्ट कंटिन्यूअस टेंस है, तो इसमें भी हम क्या यूज करेंगे, बीइंग का यूज करेंगे। तो यहाँ पे ब्रिंग हटा दो, वाज टी बीइंग, और ये हो गई third form brought by the servant, that is the right answer. After the child, वो looks after the child means ये प्रेजेंट टेंस का है, और इसको हम the child यहाँ से उठाएँगे, the child is looked, third form हो गई। After by her, after by, after क्यों लगा, क्योंकि उसके द्वारा देखा जा रहा है, तो that is right answer. He could not lift the box, इसके पास सहनशीलता, इसमें क्षमता नहीं थी। अब इसमें हम द, द बॉक्स से स्टार्ट करेंगे, यहाँ से स्टार्ट करेंगे द बॉक्स कुड नॉट, जब कुड नॉट हो या कुड हो तो बी लगाते हैं। The the box could not be lifted by him, that is the right answer, क्योंकि थर्ड फॉर्म नहीं है, थर्ड फॉर्म नहीं है, द बेस्ट कैन नॉट तो हो ही नहीं सकता है। वी आर प्लेइंग चेस, देखो ये सेंटेंस है, ये सेंटेंस है कंटिन्यूअस का, कह रहा है वी आर प्लेइंग चेस, तो अब हम स्टार्ट करेंगे the chess had being playing. ना भैया देखो, जब भी ऐसा क्वेश्चन होता है ना तो हम बीइंग तो लगाते हैं लेकिन ये चेंज नहीं करेंगे, इज आर एम, उसको बिल्कुल चेंज नहीं करते हैं, ये चेंज करते हैं डायरेक्ट इनडायरेक्ट में। तो chess has been no, chess was being no, yes chess is being, chess is are का इज हो गया, we being played by us. जब आ जाता है ना तो हम कैन के साथ फिर बी लगाते हैं। तो देखो कौन कौन से में बी नहीं लगा है, कुड भी नहीं हो सकता, कैन भी देखो ये लगा है, कुड भी, भी नहीं हो सकता। I can है, मी को आई में चेंज किया, आई कैन बी हेल्प्ड। तो ये देखो क्रिया की थर्ड फॉर्म जरूर लगेगी, लगेगी ही आई कैन, ये गलत हो गया, हेल्प नहीं है by Sukanya, that is right answer option number A. Mango, ये पास्ट टेंस का सेंटेंस है, पास्ट टेंस में हम वाज वर का यूज करते हैं जब भी पास्ट टेंस होता है। तो हेड है यहाँ पे और इज है, ये नहीं होगा। तो ए मैंगो, ए मैंगो उठाया, ठीक है, इसमें भी आया, इसमें भी आया, वाज भी आया, बहुत बढ़िया। तो थर्ड फॉर्म होती है एक्टिव पैसिव में, तो ईटन आ रहा है तो ये नहीं होगा। A mango was eaten by me. He hates bad people, ये प्रेजेंट टेंस का है और इसको हम जब प्रेजेंट टेंस है तो इसको इज आर एम में चेंज करेंगे और क्रिया की थर्ड फॉर्म हेट, हेट्स का हेटेड हो जाएगा। इज आर एम में चेंज करेंगे तो वर हो नहीं सकता है, वो नहीं सकता। बैड पीपल, बैड पीपल यहाँ से उठाया, गुड, ये भी अच्छा है, ये भी अच्छा है। बैड पीपल के साथ भैया जी आर लगता है, तो यहाँ पे हमने आर का यूज किया, ये गलत हो गया। Option number D is the right answer. प्रश्नवाचक है भैया और ये है पास्ट टेंस का। पास्ट टेंस में वाज वर का यूज करेंगे तो ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता। यहाँ पे देखते हैं, ये भी नहीं हो सकता है। ये देखो वाज का यूज हुआ है हु के साथ, by whom was is written. Option number D is the right answer. Set one's face against, तो इसकी हिंदी होती है किसी का मुंह अपने विरुद्ध रखना। तो इसमें टू अपोजिट विद डिटर्मिनेशन, डटकर विरोध करना। टू जज बाय अपीयरेंस, दिखावे से निर्णय करना। To get out of difficult, मुश्किल से निकलने के लिए। To look at the study, एक को लगातार देखना। देखो भाई, किसी का मुंह अपने विरुद्ध करना मतलब आप लड़ाई करना चाहते हो, लड़ाई, तो इसके लिए होगा to oppose with the determination, डट कर विरोध करना is the right answer option number A. इसी तरीके से मैंने देखो सभी नहीं बना पाए हिंदी में, जो क्लास लिया करेंगे वो ऐसे ही हम लिया करेंगे हिंदी में बना के, तो अभी हम ऐसे ही बता दे रहे हैं। कुछ इंपॉर्टेंट थे। टू हिट द नेल, मतलब आपने बहुत अच्छा काम किया है और बहुत सही जगह मारा है। तो destroy to do the right thing, आपने बहुत अच्छा काम किया, यही सही है। Destroy once no, announce once no, teach someone a lesson, ये थोड़ा कंफ्यूजन हो सकता है बट आपने राइट थिंग की है, कोई बढ़िया काम किया। To smell a rat, to smell a rat, तो चूहे को सूंघने का मतलब इस तरह का एक वो हो गया। तो इसमें क्या है, आपने किसी पे शक किया है या कुछ किया है, तो see sign of plague no, to get bad smell no, to suspect foul dealing, that is right answer option number C. To be a bad mood no.
ए ब्लैक सीप, ओहो ये तो बहुत अच्छा जान, सभी जानते होंगे। तो ब्लैक सीप मतलब एक कलंक टाइप होता है। तो unlucky person no, lucky person no, ugly person no, that is right answer option number D, none. To beg the question means option का आपने क्वेश्चन के लिए पूछा है, तो इसका मतलब है to refer no, to take granted, yes that is right answer. To raise objection no, to be discussed no. A man of straw, तो a man of no substances, that is right answer. Video बहुत लंबा हो गया, जल्दी जल्दी कर देते हैं। To pick the hole, to find some reason quarrel, to destroy something, to criticise, to criticise someone, that is the right answer. To end in smoke, आपको लग रहा होगा कि इसका अर्थ आ रहा होगा कि आपकी जो, उम, सिगरेट पी रहे हैं अंत हो गया है, मतलब स्मोकिंग करते करते अंत हो गया है, बट ऐसा नहीं है। तो रियून सेल्फ आपको लगेगा, excite great applies no, overcome, to overcome someone no. यहाँ पे अगर टू मेक कंप्लीटली अंडरस्टैंड, इन मतलब सब कुछ समझ चुके भाई, इसमें सब चीज़ें आप देख लेना, और भी दिए हैं आप चेक कर लेना, काफ़ी दिए हैं। ऐसे ही अगले सेंटेंस पे आते हैं स्पेल टेरल, तो abbreviate, abbreviate, that is the right answer option number A. Next है L C E double S A R Y, that is right answer. Accelerate, तो इसमें S C A double C E L E R A T, A double C, तो ये that is right answer. Accommodate, accommodate वैसे होता है A double C O, A double C O, accommodate, that is right answer. Cassettes, cassettes ये तो हो नहीं सकता, कैसेट्स ये that is right answer number 2 is right answer, option number A is the right answer. Jubilee, jubilee J U B I, J U B I double E होता है, right answer. Absolute, absolute, that is right answer. Pneumonia, pneumo, pneumonia, that is right answer. Psychopathology, तो P S Y C H O ये तो सभी में। पैथोलॉजी, पैथो ओ होती है, ये नहीं है, पैथो यहाँ तक आ गया। लॉजी तो ये नहीं है, ये है, that is right answer. Vaccination, vaccination, vacci V A double C होता है वैक्सीनेशन में। Choose the best answer to complete sentence. The bone was space the dog. अभी यहाँ पे बोन हड्डी किसके लिए होती है, तो इसमें अबाउट आएगा, नो, फॉर आएगा, फॉर मीन्स के लिए होती है, the dog was for means के लिए होती है, the bone was for the dog, तो यहाँ पे सेकंड नंबर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, We are going on vacation, we are going on vacation dash August. तो ऑन, एट, इन, सिंस, ये प्रीपोजिशन है और मैंने थोड़ा समय कम था इसलिए हम नहीं बता सके, नहीं प्रीपोजिशन का चैप्टर समझाते। तो we are going on vacation, on तो होगा नहीं, एट होगा नहीं, इन अगस्त, तो यहाँ पे हो जाएगा in August. Next, please put the waste space the table. Waste मतलब बर्तन होते हैं, ठीक है, तो इन नहीं होगा, ऑन द टेबल, क्योंकि टेबल के ऊपर रख रहे हैं तो ऑन द टेबल होगा। I receive a present Janet, मतलब एक उपहार आप ले रहे हो दूसरे से, यूज करते हैं, तो option number 1। School begin in Monday, on Monday, from Monday, since Monday, तो यहाँ पे होगा ऑन मंडे, तो सेकंड नंबर आया। एटेड ए वेडिंग, एट तो होगा नहीं, ऑन होगा, ऑन होगा, इन होगा नहीं। We have travelled overnight to London and arrive, देखो जहाँ पे ओ क्लॉक हो और ऐसा कुछ हो तो आप वहाँ पे ये समझ लो कि 100% एट आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे at five o'clock, at five o'clock in the morning, ठीक है। The election is different from with since to from mine, the election different from mine. I lost my passport in the way, at the way, by the way, no, ये आएगा on the way to India, क्योंकि वो इंडिया के लिए जा रहा था, इंडिया के रास्ते जा रहा था, उसका पासपोर्ट खो गया। हम्म, यहाँ पे करेक्शन से मतलब नहीं है, राइज एबव होता है, राइज के साथ एबव का यूज किया जाता है। नेक्स्ट आते हैं, rice is selling 5 rupees एक किलो, तो यहाँ पे जब भी रुपए की बात आती है ना तो एट द रेट होता है, ठीक है, at the rate 5 rupees kilo. Is there anything interesting, interesting की जब कोई चीज़ आए in the paper, interesting in the paper, interesting, interesting in the reading, इस टाइप का। I am grateful my friend for their moral support, तो यहाँ पे I am grateful to my friend, grateful के साथ to. He is at the top, on the top, at the top. देखो ही है, वो इंसान है, कोई चीज़ नहीं है तो ऑन द टॉप कर दोगे, at the top. Look, look समझ लो आ गया तो वहाँ पे look at the picture. It is very difficult to enter Partnership with a person, देखो enter to partnership, on partnership, no, with partnership. यहाँ विद में थोड़ा आएगा, बट यहाँ पे it is very difficult. Enter means अंदर के लिए, तो इन टू पार्टनरशिप, पार्टनरशिप में जाना है उन्हें, तो यहाँ पे क्या आएगा, fourth number. God will provide to our necessity, for our necessity. Harish and Sarla always go out for a meal at their wedding, no, on their wedding, in the, no, on their wedding. Next है Ram, Ram's brother is a banker but he has out of work at the moment. Not seen her to the last 3 days. देखो जहाँ पे 3 डेज, 4 डेज या 5 डेज ऐसे आए तो वहाँ निश्चित नहीं होता है, तो निश्चित जहाँ नहीं होता है वहाँ फॉर का प्रयोग किया जाता है, ठीक है, ये फॉर का प्रयोग। के do your self, ऐसे ही इस तरह के बहुत सारे क्वेश्चन थे। I don't take any responsibility but it will help you this practice a lot. देखो जितना हो सका मैंने बना दिया क्योंकि समय कम था, इधर उधर से हम नहीं चाहते थे कि फालतू में कुछ हम डालें, तो कृपया आप अपनी पढ़ाई करें अपने हिसाब से, बाकी ये हेल्प करेगा। ये बहुत अच्छी PDF थी और ये PDF मैं आपको इंडिविजुअल को भी दे दूंगा, कृपया आप रख सकते हैं। Thank you very much, best of luck.